हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैथ की वीडियो में हम देखने वाले हैं मैथ के 6 अति महत्वपूर्ण प्रश्न और वो भी short trick के साथ। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि देखिए RPF SI का exam आपका 19 दिसंबर को है, तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है ये और आपके exam में पूछे जा सकते हैं। तो प्लीज़ अगर आप इस वीडियो को दूसरों को शेयर कर देंगे तो क्या पता किसी की हेल्प हो जाए। और अगर आप चाहते हैं आपको इसी तरीके की वीडियोस मिलती रहे लगातार, तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचने स्टार्ट हो जाएंगे। और देखिए दोस्तों, इन सभी exam के लिए ऑनलाइन टेस्ट भी अवेलेबल है। RPF SI के 20 टेस्ट 199 रुपये में, कांस्टेबल के 20 टेस्ट 149 रुपये में, और यहाँ पे इसमें डिस्काउंट भी आपको मिल रहा है 30 रुपये का। तो यहाँ पे इस कोड को अगर आप भरते हैं सौरभ SPL, तो इसमें 30 रुपये का डिस्काउंट मिल जाता है, यानी कि 120 रुपीज़ में टेस्ट हो जाएगा। तो आप इसको परचेज करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। और मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी और आप वीडियो को लाइक शेयर जरूर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और हाँ देखिए, आज के लिए मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि यहाँ पे मैं इंग्लिश में क्वेश्चन लेके आया हूँ, मेरे पास इंग्लिश में ही क्वेश्चन थे और वो हिंदी में पहले कन्वर्ट करने पड़ते, उसमें बहुत टाइम लगता। तो मैंने सोचा आपको इंग्लिश में क्वेश्चन लिख के दे दूँगा, बट सब कुछ हिंदी में बताऊँगा, ठीक है। तो टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा, आप वीडियो को देखिए, बहुत इंटरेस्ट आएगा और बहुत आपको समझ में भी आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया a sum of money double itself at a sum rate of compound interest in 15 year. यहाँ पे बताया जा रहा है कि कोई सम है मनी का जो कि डबल हो जाता है अपने आप का, कितने, 15 सालों में। मान लीजिए 100 रुपये है, वो 15 सालों में कितने हो गए, 200 हो गए, यानी कि डबल हो गए। सीधी भाषा है, बिल्कुल समझ में आ रही है। In how many year will it become 8 time of itself with the same rate. ये कितने सालों में 8 गुना हो जाएंगे अपने आप के, ये पूछा गया है कि कितने सालों में हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको इतनी चीज़ समझ में आ गई कि ये डबल हो जाता है 15 सालों में, तो 8 गुना भी हमें करना कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, 8 गुना भी करना ज़्यादा हार्ड नहीं है। देखिए मैंने 100 मान लिया कि 100 रुपये है मेरे पास और वो 15 साल में 200 हो रहे हैं, डबल हो रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट ईयर में मेरे पास कितने हो जाएंगे, 200 रुपये हो जाएंगे, और वो फिर नेक्स्ट 15 ईयर में फिर मैं उनको डबल कर दूंगा, वो कितने होंगे, 400 हो गए, ठीक है, यानी कि 4 गुना हो गए। फिर मैं क्या करूँगा, मैं फिर उस 400 को 15 साल में फिर डबल कर दूंगा, यानी कि 8 गुना हो गए। अब ये 100 का कितने गुना हो गया, 8 गुना हो गया। यही क्वेश्चन में पूछा है कि ये ही अमाउंट 8 गुना कितने सालों में हो जाएगी, तो 15 एकम 15, 15 दूनी 30 और 15 तीय 45, तीनों को प्लस करिए 45 आपका हो जाएगा, यानी कि 45 ईयर में ये 8 गुना हो जाएगी। अब मुझे ये बताइए, कोई क्वेश्चन को हिंदी इंग्लिश में कोई प्रॉब्लम हुई या समझने में कोई प्रॉब्लम हुई? नहीं हुई होगी ना। तो देखिए बिल्कुल सिंपल है, आशा करता हूँ कि समझ में आ गया होगा, ठीक है। 100 मैंने माना, ये मान के मैंने किया है क्वेश्चन 100 को, आप 20 मान लीजिए, 10 मान लीजिए, कैसे भी कर लीजिए, समझ में आ जाएगा। 1 और 2 मान के भी कर सकते हैं, 100 से अच्छे से समझ में आ जाएगा। 100 का 200 हो गया, फिर 200 को मैंने फिर 15 साल में डबल कर दिया, 400 को फिर डबल कर दिया, तो ये हर 15 साल में डबल होता है, यानी कि 100 का 8 गुना कितने में हो जाएगा, ये आपका 45 सालों में हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
दोस्तों नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, a sum of rupees 800 amounts to rupees 920 920 in 3 year. यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपका जो मूलधन है ना, जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है 800, वो अमाउंट्स टू रुपीज़ 920 920 हो जाता है 3 सालों में, यानी कि 800 से 920 हो गया 3 सालों में एट अ सिंपल इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट कितना लगा, देखिए 800 से 920 होगा, 120 रुपये का इंटरेस्ट लग गया, ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लाइन में क्या बोला है, if the interest rate is increase by 3%, अगर इंटरेस्ट रेट को 3% से बढ़ा दिया जाता है, it would amount to how much, तो आपका अमाउंट कितना बनेगा। यहाँ पे 800 से 920 हो रहा है 3 सालों में एक सिंपल इंटरेस्ट पे। अब पूछा जा रहा है कि अगर 3% बढ़ा दिया जाए सिंपल इंटरेस्ट तो अब अमाउंट कितना होगा 3% बढ़ाने के बाद। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ना कि 800 से 920 कितने रेट पे हुआ है, यानी कि इंटरेस्ट रेट क्या रहा है इसके बीच में। तो सबसे पहले आप इंटरेस्ट रेट निकालिए। इंटरेस्ट रेट निकालेंगे कैसे, देखिए कैसे निकालेंगे। 800 से 920 हो गया, बढ़ा कितना 120, 120 आपका क्या हो गया, ये हो गया सिंपल इंटरेस्ट। तो सिंपल इंटरेस्ट यानी कि साधारण ब्याज आपको पता चल गया। तो आप इस वाले फॉर्मूले को अप्लाई कर दीजिए, SI बराबर P into R into T upon में 100। SI आपका 120 है, प्रिंसिपल आपका 800 हो जाएगा, 800 आपने रख लिया। रेट आपको निकालना है तो आर को वैसे रखिए और ये कितने साल का 120, 3 साल का, तो इसको 3 रख के अपॉन में 100 करिए। तो यहाँ से आपका रेट निकल के आ जाएगा, 0 से 0 कट जाएगी, ठीक है, और ये आपका 3 से कट जाएगा 40 टाइम, और 8 पंजे 40, ये यहाँ से 40 कट जाएगा 8 से, तो ये 5 आ जाएगा, यानी कि रेट आपका 5% आ गया। जो ये 800 से 920 हुआ है 3 सालों में, क्या कितने रेट पे हुआ है, 5% पे। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि if the interest rate is increase by 3%, अगर इंटरेस्ट रेट को 3% से बढ़ा दिया जाते है तो अमाउंट कितना बनेगा। तो यहाँ पे 5 में 3 और प्लस कर दीजिए, कितना हो गया आपका इंटरेस्ट रेट 8% हो गया है। अब दोबारा से फिर 800 आपको पता है कि प्रिंसिपल अमाउंट है, तो 800 गुना 8 यानी कि ये आपका हो जाएगा जो इंटरेस्ट रेट बढ़ के हुआ है, 5 से 3 और बढ़ गया 8, और 3 और 3 साल में कितना हो जाएगा अपॉन में 100 करके निकाल लेंगे, 0 से 0 कट जाएगी, तो यहाँ पे 8 की 8 में करेंगे और गुना 3 की करेंगे तो कितना हो जाएगा 192। तो ऐसा ही आपका कितना हो जाएगा 192 हो जाएगा, जो कि आपका 120 था 3 सालों में 5% के इंटरेस्ट रेट पे। अब यही ऐसा ही आपका 192 हो गया 8% के इंटरेस्ट रेट पे, तो आपका जो अमाउंट बन जाएगा वो कितना बन जाएगा, 800 प्लस 192 992 आपका हो जाएगा। यही आपका राइट आंसर हो गया। ये आपसे पूछा गया था it would amount to how much, यानी कि आपका कितना अमाउंट बन जाएगा अगर आप 3% इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं। भाई समझ में आ रहा है ना, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी हिंदी इंग्लिश में, अगर आ रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। यही क्वेश्चन फिर मैं जो जिस भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रही होगी हिंदी में भी कन्वर्ट करके आपको क्वेश्चन दे दूंगा, ठीक है। आज थोड़ा सा टाइम की कमी थी इसलिए मैं इंग्लिश में लिख लिए, अदरवाइज मैं हिंदी में लेके आता हूँ, ये आपको भी पता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, the average age of a group of people was calculated as 28 year. एक ग्रुप है पीपल्स का, ठीक है, मतलब कुछ बंदे हैं एक ग्रुप में और उनका जो एवरेज एज है वो 28 साल है, ठीक है भाई। मान लीजिए एक ग्रुप है, कोई भी ग्रुप हो सकता है, एक्स ग्रुप है और उसमें जो एवरेज एज है इस ग्रुप की वो 28 साल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट लाइन पढ़ते हैं। This was 2 year more than the correct average age. ये जो 28 साल है एवरेज ईयर इस ग्रुप की एज का, ये 2 साल ज़्यादा है करेक्ट एवरेज एज से, यानी कि जो 28 साल है ये इनकरेक्ट है, ये करेक्ट एवरेज एज नहीं है, इसमें कुछ ना कुछ मिस्टेक है। जो करेक्ट एवरेज एज होगा वो होगा 26, ये 2 साल ज़्यादा है। यहाँ पे बताएगा this was 2 year more than the correct average age, तो करेक्ट आपका कितना हो जाएगा, 2 इसमें से माइनस करेंगे तो 26 हो जाएगा। तो इस ग्रुप का करेक्ट एवरेज एज 26 है और जो इनकरेक्ट एवरेज है वो 28 है। अब इसमें करेक्शन देखते हैं क्या है, मतलब गलती हो क्या रखी है, ये कि 28 हो रखा है। There was an error, देखिए इन्होंने बता दिया कि इसमें गलती है in noting the age of 2 person, इसमें 2 आदमियों की एज को नोट किया गया है जिसमें कि 32 और 36 इंस्टेड ऑफ 21 एंड 23, यानी कि यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पे 2 बंदों की एज में गलती हो रखी है, उनकी एज तो थी 21 और 23 और जबकि यहाँ पे लिख रखी है 32 और 36, यानी कि कुछ एक्स्ट्रा एज हमने यहाँ पे लिख दी होगी। तो यहाँ पे 32 और 36 कितना हो जाएगा 68, तो 68 में से मैं 21 और 23 को प्लस करके माइनस कर दूंगा तो 21 और 23 कितने हो 44, तो 68 में से 44 को माइनस करेंगे तो आएगा 24। तो ये आपका जो 24 आया है ये एक्स्ट्रा ऐड हो रखा है, इस वाले जो इनकरेक्ट एवरेज आया है ना इसमें ये 24 एक्स्ट्रा एवरेज सॉरी एज ऐड हो रखी है। अगर मैं इस 24 को इसमें से माइनस कर दूँ तो ये निकल के आ जाएगा। समझ गए आप। देखिए इस ग्रुप की एवरेज का जो सम है, एवरेज एज तो 28 ईयर है जो इनकरेक्ट है। अगर मैं इसमें से ये 24 माइनस कर दूँ 28x में से तो आपका 26x बन जाएगा, क्योंकि ये गलती जो है इसमें जो ये 2 ईयर से बढ़ा हुआ इसमें एवरेज एज आ रहा है वो किसकी वजह से आ रहा है, ये 24 की वजह से। तो मैं क्या करूँगा, इस 28x में से 24 को माइनस कर दूंगा तो ये 26 के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ से मैं x की वैल्यू निकाल लूँगा। x की वैल्यू कितनी आ गई, 2x बराबर आपका 24 आ जाएगा, क्योंकि इधर जाके ये 2x बचेगा और यहाँ पे 24, तो 2x बराबर 24 है तो x बराबर क्या हो जाएगा 12, तो यानी कि x की वैल्यू आपकी 12 आ गई। यही आपसे पूछा गया है how much persons were there in the group, तो ग्रुप में आपके 12 मेंबर हैं, ठीक है। कितने पर्सन हैं, 12 हैं, यानी कि इस ग्रुप में 12 हैं जिनकी 12 की एवरेज औसत एज जो दे रखी थी वो 28 साल दे रखी थी, ये गलत थी, और 12 पर्सन की जो average age, correct average age है वो 26 है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, अगर समझ में नहीं आया तो दोबारा से देखिएगा, फिर भी नहीं आएगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, a certain sum is invested for a certain time. एक सम है अमाउंट का, यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट है कुछ आपकी, वो आपने इन्वेस्ट की है कुछ सर्टेन टाइम के लिए, जो कि टाइम पीरियड यहाँ पे डिसाइड मतलब बताया नहीं गया है कि कितने टाइम पीरियड के लिए, ठीक है, सर्टेन टाइम पीरियड के लिए। It amounts to 3500 at 10% per annum, but where invested at 8% per annum it amounts to 3000। Find the time. Time आपको बताना है। देखिए जब हम 10% के रेट पे इंटरेस्ट इसको इन्वेस्ट करते हैं तो ये 3500 आता है, और जब 8% के रेट पे इन्वेस्ट करते हैं तो 3000 आता है आपका अमाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए अमाउंट बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस सिंपल इंटरेस्ट आपका होता है। तो अमाउंट के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, ए बराबर P 1 plus R into T upon में 100, ये हमारा अमाउंट का फॉर्मूला होता है। तो इसको मैं अप्लाई कर दूंगा इसमें दो बार, ठीक है। तो इस तरीके से मैं करूंगा 3500 इक्वल आपका P और यहाँ पे 1 प्लस 10 इंटू टी आपको निकालना है अपॉन में 100, इस तरीके से लिख लेंगे। फिर नीचे आप इसको इस तरीके से करके लिखेंगे 3000 P 1 plus 8 into upon में 100, तो P से P cut जाएगा और यहाँ पे और भी बहुत सारी ये दो जीरो से दो जीरो भी कट जाएगी आपकी। और इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका 35/30। तो इसको भी हम कट करेंगे, 5 सत्ते 35 और 5 छिका 30, तो 7/6 यहाँ पे आ गया। और इसको इधर से सोल्व करेंगे तो ये भी आपका सोल्व हो जाएगा और इसमें बचेगा आपका 7 प्लस 56 टी, ठीक है, क्योंकि इस तरीके से हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका। अभी क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करते हैं, या फिर आप इसी तरीके से कर सकते हैं इसको, ठीक है। 7x हो जाएगा 30, ये इधर मल्टीप्लाई होगी 7 की तो 56t upon में 100, और इसकी इधर होगी 6 हो जाएगा प्लस 60t आपका हो जाएगा अपॉन में 100। और इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये 0 से 0 मतलब ये कट जाएगा आपका, ठीक है। और इसमें आपका हो जाएगा 4t, इसमें से माइनस होगा तो 4t upon में 100, या फिर आप यहाँ पे तो t बराबर आपका यहाँ पे ये निकल के आ जाएगा 25 ईयर, ठीक है भाई। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया। क्या ये वीडियो रुक के चल रही है क्या, यहाँ पे बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में अगर यहाँ पे वीडियो रुक के चल रही हो आपकी बीच बीच में तो ठीक है, क्योंकि मुझे लगा है यहाँ पे वीडियो जो रिकॉर्डिंग चल रही है इसकी ये कुछ रुक रही है बीच बीच में, तो बताइएगा अगर कुछ प्रॉब्लम आई है इस क्वेश्चन में तो नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, two number are in the ratio 3:5, if the 9 is subtract from the each the new number are in the ratio 12:23, the smaller number is. यहाँ पे दो नंबर दिए गए हैं, 3 और 5 रेशो में दिए गए हैं। 9 अगर इन दोनों में से घटा दिए जाते हैं, 9 9 घटा दिए जाते हैं इन दो नंबर में से, तो आपका जो नया रेशो बन के आता है वो 12:23 आता है। तो स्मॉलर नंबर आपको बताना है। तो सिंपल है ये क्वेश्चन आपका। जब भी आपको रेशो में नंबर दिए होते हैं तो 3 और 5 जैसे दिया है तो यहाँ पे इसको मैं लिखूंगा 3x और 5x, ठीक है। तो 3x और 5x में से 9 9 माइनस किया तो आपका ये वाला रेशो बन गया 12/23, और इसको हम सोल्व करेंगे इस तरीके से क्रॉस मल्टीप्लाई करके। तो क्रॉस मल्टीप्लाई की यहाँ पे कितना बन गया 69x और यहाँ पे हो जाएगा आपका 207 और ये हो जाएगा आपका 12 की इधर करेंगे तो 60x और ये हो जाएगा 108 माइनस का। इसको सोल्व करिए, x वालों को एक साइड में लेके आ जाइए तो 9x बचेगा और इसको इधर लेके जाएंगे तो 99 हो जाएगा। तो x की वैल्यू आपकी 11 आ गई है। पूछा है स्मॉलर नंबर, तो स्मॉलर नंबर आपका क्या है, ये 3x हो जाएगा। तो 3 में मल्टीप्लाई अगर 11 की मैं कर दूंगा तो स्मॉलर नंबर आपको पता चल जाएगा 33, यही आपका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है भाई, तो कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको रही है कहीं पे तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है the price of sugar is increase by 28%। अगर यहाँ पे शुगर के प्राइस इंक्रीज हो जाते हैं 28% से, therefore a family reduce its consumption, तो अब फैमिली जो है अपना कंजम्पशन जो उनकी खपत थी उसको रिड्यूस कर देती है, so that the increment in the expenditure of the sugar is only 20%। देखिए मैं बिल्कुल सीधी सी आपको एक लैंग्वेज में समझाता हूँ। शुगर के प्राइस इंक्रीज हुए 28% से, चीनी के प्राइस 28% से बढ़ा दिए गए हैं। देयरफॉर इसकी वजह से फैमिली ने अपना खपत जो थी, जो चीनी की खपत थी उसको कम कर दिया गया है और उसके कम करने से जो उनका एक्सपेंडिचर बढ़ने वाला था वो उतना नहीं बढ़ा है, केवल 20% से बढ़ा है। If the consumption of sugar is 15 kilogram before the increment, अगर वो प्राइस इंक्रीज होने से पहले 15 किलोग्राम खाते थे चीनी को, what is the consumption now, तो अभी कितना खपत है उनकी, कितना वो खाते हैं। तो मैंने क्या माना, पहले उनके प्राइस थे 100 पर किलोग्राम और अभी बढ़ा के कितने कर दिए गए, 28% बढ़ा है, 128 पर किलोग्राम आपके हो गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पहले खर्चा कितना होता होगा उनका, 15 किलोग्राम खाते थे 100 रुपये पर किलोग्राम वाली चीनी को, तो 1500 रुपये का उनका खर्चा होता होगा। बट खर्चा कितने से इंक्रीज हुआ है, केवल 20% से। खर्चा कितने से इंक्रीज हुआ है, 20% से। तो 1500 को मुझे 120% बनाना है, तो डिवाइड बाई 100 और इंटू कर देंगे 120 से, तो आपका 1800 आ गया। यानी कि खर्चा कितने से बढ़ा, 1800 से बढ़ गया। अब 1800 को मुझे कितने में डिवाइड करना है, 128 रुपीज़ पर किलोग्राम की चीनी को कितनी मैं खा सकता हूँ, 128 divide by 1800 divide by 128, तो कितना जाएगा, आप इसको कट करेंगे तो ये 225/16 आपका आ जाएगा, और 225 को 16 से भाग करेंगे तो ये आ जाएगा 14.06 किलोग्राम। यानी कि पहले 15 किलो चीनी खाते थे, अभी ये इन्होंने 14.06 किलोग्राम खानी स्टार्ट कर दी है, क्योंकि प्राइस 28% से बढ़े हैं। अब मुझे ये बताइए समझ में आया या नहीं आया? अगर समझ में आया है तो लाइक का बटन तो आपको दिख ही रहा होगा, जो इस साइड में आपको ये थंब का निशान जो बना हुआ दिखाई देता है, तो प्लीज़ इसको हमेशा दबा दिया करें। ठीक है, देखिए कितनी अच्छी मैंने ड्राइंग बना दी है यहाँ पे, आपको समझ में आई गई होगी। तो प्लीज़ आप लाइक कर दिया करें। और बाकी ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। इंग्लिश में आपको अगर थोड़ी सी भी प्रॉब्लम आई है तो टेंशन मत लीजिए, कल से आपको हिंदी में वीडियो मिलेगी। और यहाँ पे आप इसकी PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं टॉपिक स्टडी के टेलीग्राम चैनल से, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप टेस्ट परचेज कर सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टेस्ट नहीं लगाओगे तो आपका exam में स्कोर नहीं बन पाएगा। ये बिल्कुल सीधा सीधा सा कॉन्सेप्ट होता है।
ठीक है भाई, तो मिलते हैं कल फिर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को देखें, बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।